ठीक है, तो आज हम class 10th exercise 6.3 कर रहे हैं। 6.2 मैंने करा दी है, तो 6.3 में क्या है कि इनको, इनको हमने ना सिमिलर प्रूफ करना है। इसको करने से पहले आप Theorem 6.3 पर कर लें एक बार। Theorem 6.3 है कि अगर दो ट्राइंगल के एंगल्स इक्वल हैं तो वो सिमिलर है। Theorem 6.4 कहेगी आपको कि अगर तीन दो ट्राइंगल के साइड्स की प्रोपोर्शनल में, प्रोपोर्शन में इक्वल हैं तो भी दो ट्राइंगल सेम होंगे। Theorem 6.5 कहती है कि अगर एक एंगल और दो साइडें, एक एंगल सेम है और दो साइडें अगर सेम है तो भी वो प्रोपोर्शनल। तो इन तीनों ही थ्योरम का हमने इस्तेमाल करके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बताना है कि भैया ये सिमिलर है कि नहीं ट्राइंगल। तो आपको, आपको साफ दिख रहा होगा इन ट्राइंगल ए बी सी यहाँ पे एंड ट्राइंगल, ये कौन सा ट्राइंगल है, पी क्यू आर है, ठीक है। एंगल ए किसके बराबर है भैया, एंगल बी के। एंगल बी किसके बराबर है भैया, एंगल क्यू के। एंगल सी किसके बराबर है, एंगल आर के, ठीक है। तो therefore triangle A B C is similar to triangle P Q R. कौन सा वाला, by angle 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 criteria, by angle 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 criteria से ये सिमिलर हो चुके हैं। क्लियर होगी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में, हाँ जी, तो इस क्वेश्चन में साइड लिखना भूल गया था मैं, ठीक है। तो आप देखते हैं कि इसमें साइड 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 लगेगी क्योंकि साइड लगा रखी है, तो चेक कर लेते हैं कि टू बाई फोर, तो A B upon Q R, A B two है, ये फोर है, तो ये आ गया वन बाई टू, ठीक है। B C upon P R ले लो, कोई भी साइड ले सकते हो। B C upon P R, B C two point five है और ये फाइव है, तो ये टू पॉइंट फाइव है तो ये पॉइंट हटेगा तो नीचे फिफ्टी आ जाएगा, तो twenty five by fifty, twenty five one ज़ा और ये टू ज़ा, तो ये आ गया वन बाई टू, ठीक है। इंट्रा, अब ये A C by P R, A C by P R, तो ए सी कितना दिया हुआ है थ्री, पी क्यू हुआ ये, और पी क्यू दिया हुआ है सिक्स, तो ये वन बाई टू आ गया, तो देयरफॉर यस ये भी क्या है, सिमिलर है आपके triangle. Triangle A B C is similar to triangle P Q R by side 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 criteria, side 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 criteria से ये वाला ट्राइंगल इसके सिमिलर हो चुका है। अब इसका थर्ड पार्ट में चलते हैं। ओके, तो जो थर्ड पार्ट है देखो ज़रा ध्यान से, थर्ड पार्ट में क्या है। थर्ड पार्ट में दो बाई छः एक बाई तीन होता है, तो दो बाई चार ले लेते हैं हम, ठीक है। M P divided by D E, M P कितना है दो, डी चार है, तो ये आ गया वन बाई टू। फिर तीन बाई छः भी एक बाई दो होता है, तो ये भी लेते हैं। L P divided by D F, L P तीन है और डी एफ है, डी एफ मेरे को छः दे रखा है सिक्स, तो ये भी वन बाई टू आ गया। कौन सी साइड रहेगी, एल एम रहेगी, एल एम इधर रहेगी ई एफ, ये कितना है टू बाई फाइव है, तो भैया तो बराबर ही नहीं है। No, triangle L M P is not similar to triangle D E F. Clear है, ठीक है कि नहीं? नेक्स्ट पे चलते हैं। ये थोड़ा सा ना इंटरेस्टिंग है, कैसे? देखो भाई एक बात समझाता हूँ मैं तुम्हें कि अगर आपका ट्रायंगल है मान लो, ठीक है, अगर आपका ट्रायंगल ये ए बी सी है और एक ट्रायंगल आपने लिया है डी ई एफ, और ये याद होगा आपको ये थ्योरम कराई थी सिक्स पॉइंट फाइव पी क्यू, तो ए बी जो है इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है मतलब, और ये एंगल इसके है। तो याद रखना कि जी जो A B upon A C दो साइड दी है, A B upon A C is D P upon D Q, ये जो एंगल जो इक्वल है ना इन दोनों के बीच का एंगल है, ये angle A is equal to angle D, ना कि ये तीसरी साइड ले लो कोई, मतलब दो साइडों के बीच का एंगल, दो साइडों के बीच का एंगल ही इक्वल है, कोई और एंगल नहीं। तो यहाँ पे वही गड़बड़ है, ध्यान से देखना। अब ये जो है हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ पार्ट में यहाँ पे बोला हुआ है कि M N two point five upon five, इसका आंसर एम एन अपॉन, गड़बड़ लग रही है मुझे, एक मिनट चेक करने दो जरा। हाँ तो ये सिक्स था, फाइव नहीं था, ये गलती से लिख दिया है, ठीक है। अब एम एन अपॉन, अब तो फिर हो ही गया, मतलब M L upon Q R, ये आ गया मेरा पाँच बाय दस, एक बाय दो तो आ गया, और ये वाला angle M is equal to angle Q भी है, बट ये गड़बड़ होगी कि एम एन जो है अपॉन पी क्यू, ठीक है, ये इसके अपॉन में ये ले गया, ये एंगल हो गया, एक साइड और करनी थी, that is two point six. Two point six का मतलब है पच्चीस डिवाइड बाय पॉइंट हटाओगे तो नीचे जीरो आ जाएगा, साठ, पाँच पचे पच्चीस, पाँच के पहाड़े पे बारह पंजे साठ, तो ये तो इक्वल ही नहीं हुए साइड्स, एक एंगल एक साइड इक्वल है, देयरफॉर ट्रायंगल जो एम एन एल है इज नॉट सिमिलर टू, लिख सकते हो आप triangle P Q R, okay, ये ध्यान रखना है आपने, इजी है, बस वो मिस्टेक होगी मेरे से थोड़ी सी ना, वहाँ पे मैंने लिखने में कर दिया। अब आते हैं इसके फर्स्ट के फिफ्थ पार्ट पे, तो इसमें ये वीडियोस आप रेगुलर देखो, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको सारा समझ आएगा, ठीक है। अब ये वो जो पीछे बात बताई थी मैंने कि बीच का एंगल होना चाहिए, वो ये वही वही वाली बात है। देखो तो ए बी अपॉन में अगर मैं बात करूँ, एंगल ए दिया, देखो angle A is equal to angle F which is equals to अस्सी डिग्री, ए और एफ दे रखे हैं अस्सी डिग्री, ओके ठीक है। तो ए बी मैंने बोला ए बी अपॉन में क्या होगा, डी एफ हो गया, तो वो हो गया ढाई बटे में पाँच, तो ढाई बटे में पाँच तो अब आपको समझ ही आ गया होगा कि भैया ये पॉइंट हटाओ और नीचे लगाओ पचास, तो पच्चीस बटे पचास, पच्चीस के पहाड़े पे एक पे आता है, फिर दो पे आता है, तो ये एक बटे दो हो गया। अब दिक्कत क्या है ना कि ये जो एंगल है ना, ये इसकी ये साइड है और इसकी ये साइड है, जबकि आ, हम सोचते हैं कि ये साइड होगी, नहीं, एंगल के साथ वाली दो साइड है, तो ये ए सी है और ये क्या है, ये ई एफ है।
ए सी और ई, ए सी दिया ही नहीं हुआ, तो क्या आ गया आंसर, नो सिमिलर नहीं है। ठीक है, सीधा लिख दो triangle A B C is not similar to triangle D E F. Next question में चलते हैं। अब 80 तो 80 के इक्वल है भैया, एक एंगल ही नहीं पता। अगर दोनों एंगल इक्वल होते तो मैंने आपको बताया था कि जो एंगल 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 क्राइटेरिया होता है ना, एंगल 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 क्राइटेरिया, उस केस में क्या होता है ना कि अगर आपके दो एंगल इक्वल है ना तो आपको तीसरा एंगल निकालने की जरूरत नहीं होती। मतलब दो एंगल से ही आप प्रूव कर दो कि भैया इक्वल है तो भाई यहाँ निकालना पड़ेगा भाई, क्योंकि अब दो एंगल इक्वल ही नहीं है। 70 प्लस 80 प्लस एंगल एफ 180, मतलब सभी एंगल्स का सम 180 होता है। 70 70 कितना होगा, 140, 150 plus angle F is equal to 180। तो एंगल एफ आपको सबको समझ आ गया, 180 में से 150 गया, कितना रहेगा भैया, 30 डिग्री आ गया। सिमिलरली यहाँ पे भी अगर आप निकालोगे एंगल पी प्लस 80 प्लस 30 इज इक्वल टू कितना आएगा, 180। तो एंगल पी प्लस 80 और 30 कितना हो गया, 110, 180। एंगल पी आ गया 180 में से 110 गया, कितना आ गया भाई एंगल पी, 70 डिग्री आ गया। आप चेक कर लो भैया, ये 30 है और ये 70 है। अब हो गया match. D angle D is equal to angle P, angle D is equal to angle P, angle E is equal to, in triangle भी लिख देना, in triangle D E F and triangle P Q R. Angle D angle P के बराबर है, एंगल ई जो है वो एंगल क्यू के बराबर है, एंगल एफ जो है वो एंगल आर के बराबर है। Therefore triangle D E F is similar to triangle P Q R by, by बताओ angle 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 criteria चाहो तो आप दो से ही कर दो, क्योंकि दो सिमिलर हो जाएंगे आप यहाँ पे। ओके, क्वेश्चन नंबर सेकंड है ये। ओके, इसमें बोला कि in triangle O D C, O D C जो ओ डी सी है ये इसके सिमिलर है, सिमिलर है तो ये वाला एंगल्स इक्वल हो जाएंगे, ठीक है, और साइड के सभी सेम हो गए। और बी ओ सी दिया हुआ है मुझे, बी ओ सी 125 डिग्री, सी डी ओ दिया हुआ है, सी डी ओ दिया हुआ है 70 डिग्री। अदर एंगल्स निकालना है, एक तो डी ओ सी बोला है, तो डी ओ सी जो है ये वाला एंगल है भाई, और एक डी सी ओ बोला, डी सी ओ जो है ये है, और ओ ए बी जो है ये ओ ए बी ये वाला एंगल है। ओके, तो ये निकाल लेते हैं पहले, इसको एंगल नंबर नाम देते हैं जिसको डी ओ सी बोला है। तो डी ओ सी को angle D O C is equal to angle 1 बोल दिया, और डी सी ओ को मैंने बोल दिया एंगल 2, डी सी ओ को अज्यूम कर लिया 2, और ओ ए बी को मान लिया मैंने, ओ ए बी को मान लिया मैंने 3, ठीक है कि नहीं। ओके, इसको 3 मान लिया, तो ये लीनियर एंगल है। D O B is a line, D O B is a line. अगर तो डी ओ बी लाइन है तो लाइन पे जो एंगल बनता है वो 180 डिग्री का होता है linear pair. Angle 1 plus 125 degree is equal to 180 degree, तो एंगल 1 आ गया 180 डिग्री माइनस 125 डिग्री, तो मेरे ख्याल से ये माइनस करके तो 55 डिग्री आ गया। एंगल 1 55 है, अब एंगल 2 निकाल दो, तो in triangle ओ डी सी या डी ओ सी, इन तीनों का सम कितना होगा, 180। 70 plus angle 1 plus angle 2 is equal to 180। 70 plus angle 1 कितना निकाला मैंने, 55 degree plus angle 2 is equal to 180। 5 7 5 12, ये तो 125 आ गया, वाह। तो एंगल 2 कितना आ गया, 180 माइनस 125, ये तो फिर से आ गया। एंगल 2 भी 55 डिग्री आ गया, सॉरी एंगल 2 भी 55 डिग्री आ गया, एंगल 1 भी 55 डिग्री आ गया, ठीक है। अब ये जो बन रहा है ये देखो, ये जेड जहाँ बने जेड, समझ गए ना मेरी बात, वो होते हैं alternate angles. Angle 2 is equal to angle 3 equals to 55 degree, और क्या लिख देंगे हम यहाँ पे, अल्टरनेट एंगल्स। तो आई होप ये समझ आ गया होगा आपको। पॉज करके वीडियो रोक के देख लो, अगर कुछ समझ आया तो बैक कर लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे थर्ड, डायगोनल्स ए सी और B D of a trapezium A B C D. तो ट्रेपीजियम क्या होता है, देखो ट्रेपीजियम के बारे में अगर मैं आपको बात बताऊँ ना, ट्रेपीजियम कोई ऐसी चीज़ होती है जैसे ये ट्रेपीजियम है, तो इसमें दो साइडें तो होती है नॉन पैरेलल, ये दोनों साइडें नॉन पैरेलल है, और ये जो ये वाली साइड है ना, इसके इस वाली साइड के पैरेलल है, इक्वल नहीं है, पैरेलल होंगे। तो वैसे ही ए बी जो है ना, इसके पैरेलल है डी सी के, ये दिया भी हुआ है क्वेश्चन में कि ए बी पैरेलल है डी सी के, और दोनों की जो डायगोनल है ना वो इंटर, इनकी जो डायगोनल है इंटरसेक्ट कर रही है ओ पे, तो A B is parallel to D C लिख दे, लिख दिया। और we not, we need to prove show that कि O A upon O C, O A upon O C, okay O B upon, देखो ओ ए और ओ बी ले लियो, ओ ए और ओ बी पकड़ो, ओ ए और ओ बी से कौन सा ट्रायंगल पड़, ये बन गया भैया ट्रायंगल, और ओ सी और ओ डी से, ओ सी और ओ डी से बना ये ट्रायंगल बन गया, है ना। थोड़ा थोड़ा शेड कर रहा हूँ मैं, ओके। अब अगर आपने ये बोला है कि इफ़, क्या बोला मैंने, इफ़ ये इसके पैरेलल है, तो भैया ये तो जेड बन रहा है कुछ, इसको नाम देते हैं एंगल 1, इसको नाम दे दो एंगल 2, तो angle 1 is equal to angle 2, और इसको दे दो 3, इसको दे दो 4, angle 3 is equal to angle 4। वाह, क्यों भैया, क्योंकि दोनों ही अल्टरनेट एंगल्स हैं, अल्टरनेट एंगल्स हो गए दोनों। और ये क्या है, इसको 5 मान लो, इसको 6 मान लो, ये तो सबको पता है कि जहाँ एक्स बन रहा होता है वो वर्टिकल अपोजिट होते हैं। Angle 5 is equal to angle 6, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल, भाई बुरा नहीं मान जाना अगर सबको नहीं पता तो कोई बात नहीं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। अब इन दोनों ट्रायंगल में, in triangle A O B and triangle D O C, A O B D O C, ठीक है, एंगल 1 एंगल 2 के बराबर है, एंगल 3 एंगल 4 के बराबर है, एंगल 5 एंगल 6 के बराबर। तो भैया एंगल एंगल क्राइटेरिया से क्या हो गया, therefore triangle A O B is similar to triangle D O C by angle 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 criteria. अगर ये सिमिलर हैं, अगर ये सिमिलर है, अगर एंगल सेम है तो इनकी साइड की रेशियो भी प्रोपोर्शनल होगी। तो क्या होगा, O A upon O B, O A upon O C, O A upon O C is equal to O B upon O D, hence proved. ध्यान से, अगर एंगल सेम है तो प्रोपोर्शनल है तब भी, अगर साइड प्रोपोर्शनल है तब भी सिमिलर है, सॉरी अगर एंगल सेम है तब भी सिमिलर है, साइड्स तीनों प्रोपोर्शनल है तब भी सिमिलर, सिमिलर है, अगर एक एंगल और दो साइड प्रोपोर्शनल है तब भी सिमिलर हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से करो, बड़ा ईजी है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। तो क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है ना, थोड़ा सा ये ट्रिकी क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से अगर इसे हम करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ को, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ओके ठीक है, हाँ जी ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। तो इसमें ना गिवन क्या है, देखो इसमें ना गिवन है कि Q R upon Q S, ठीक है, विच वन इज एस, ये एस होगा मेरे ख्याल से, कुछ गड़बड़ हुई है, मा-, मार्क नहीं किया मैंने, एक मिनट मार्क कर लूँ जरा मैं। जी हाँ जी, तो ये पी था, इसमें कन्फ्यूजन हो गई थी और, और ये एस है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला है कि Q R upon Q S, लिख लेते हैं एक बार, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो क्यू आर, ध्यान देखो, Q R upon Q S, मैंने बोला था कि छोटा अपॉन छोटा भी होता है, छोटा अपॉन बड़ा भी होता है। तो Q R upon Q S उल्टा दिया हुआ है, is equal to Q T upon Q P, Q T upon Q P, Q T upon P R दिया हुआ है I think, Q T, Q T upon P R दिया हुआ है, यस, घुमा के दे रहे हैं हमें, ठीक है। और बोला है कि एंगल वन जो है एंगल टू के बराबर। पहली बात तो इसको ध्यान समझो, ध्यान से, बड़े चला गए। In triangle P Q R देखना जरा, in triangle P Q R मैं आपको बनाता हूँ, ट्रायंगल पी क्यू आर बना रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे ये मेरा हो गया पी, ये मेरा हो गया क्यू और ये आर। कहता है एंगल वन जो है एंगल टू के बराबर है। अरे भैया जब एंगल वन एंगल टू के बराबर होगा in triangle P Q R, अगर एंगल वन एंगल टू के बराबर कर दिया ना, तो एक थ्योरम है कि अगर एक एक ट्रायंगल की दो एंगल्स बराबर हैं तो उनकी दोनों साइडें भी बराबर ही होती हैं। दोबारा समझाता हूँ कि अगर इनके एंगल्स इक्वल होंगे ना तो इनकी दोनों साइडें बराबर होंगी, that is P Q is equal to P R. समझे कि नहीं समझे? ये चीज़ ध्यान रखो आप। ओके, अब चलते हैं आगे। आगे पकड़ लो ट्रायंगल, पकड़ लो आप, सीधी बात करो, ठीक है। ट्रायंगल किसको पी क्यू एस करना है, टी क्यू आर को, P Q S, P Q S draw करो भैया। ये है पी क्यू, ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखो जरा पी क्यू एस, ये है पी, ये है क्यू, ये है एस, और इसी के ऊपर बनाना है ये, ये टी, ठीक, ये टी यहाँ है, और ये, ये डॉट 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 डॉट, ये, ये देखो थोड़ा पी टी क्यू आर बोला है ना हमें, टी क्यू आर बोला है, थोड़ा आगे ले जाना पड़ेगा हमें से, टी क्यू आर ये, तो ये तो छोटा वाला तो ये है और ये बड़ा वाला है। छोटे वाले को बड़े वाले के सिमिलर करना है, बड़े वाले बॉक्स बनाया था देखो, मतलब ब्लैक पेन से, ये बड़ा वाला है, बड़ा वाला। तो क्या दिखा आपको दोनों में, दोनों में अगर आप ड्रॉ करोगे तो ये कॉमन बंदा है, कौन सा, angle Q is equal to angle Q, तो लिख देते हैं in triangle P Q S पहले तो, and triangle T Q R, angle Q is equal to angle Q. अब एक बात तो समझ आ गई क्यों भाई कॉमन एंगल यार, ये कॉमन एंगल है, ठीक है कि नहीं, ओके कॉमन एंगल है। अब ये दिया है तो इसका कुछ ना कुछ यूज होगा, let's see, Q R upon Q S, Is equal to Q T upon P R बोला है यहाँ पे, लेकिन मैंने तो अभी पढ़ा कि भैया पी आर तो पी क्यू की इक्वल है, तो क्यों ना मैं पी आर की जगह पी क्यू कर दूँ। सीधा ऐसे करेंगे, पी आर की जगह पे क्या कर देंगे, पी आर की जगह पे पी क्यू, पी क्यू कर दो। अब ध्यान से देखो इसको, एक तो एंगल बराबर, दो साइडें बराबर है क्या, Q R upon Q S, okay yes, Q T upon में पी क्यू हो गया, हो गया यस। क्या हुआ, एक side upon this side, this upon this side, मतलब दो साइड और एक angle. Therefore triangle P Q S is similar to triangle T Q R by side angle side criteria. घुमा दिया इस क्वेश्चन ने हमें, घुमा दिया। क्या घुमाया, घुमाने वाला ये, ये बेवकूफ़ बना रहा था हमको, तो इसको ध्यान से पढ़ना भाई, ध्यान से करना, ठीक है कि नहीं। यस, ये है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में ना हमें ये करना है कि S and T are points on the sides P R. S जो है ये सीधी लाइन है, पी आर पे एक साइड है पॉइंट है, और जो टी है वो पी के पे एक पॉइंट है ट्रायंगल पे। सच डैट एंगल पी जो है किसे इक्वल है, एंगल आर टी एस के। और मुझे we need to prove that R P Q, R P Q बड़ा ट्रायंगल भाई, बड़ा ट्रायंगल मतलब बड़ा ट्रायंगल पे मार्क कर लेते हैं ताकि आपको समझ आ जाए। और इस is similar to triangle R T S मतलब छोटा ट्रायंगल। तो बड़ा ट्रायंगल दिख गया होगा और छोटा ट्रायंगल दिख गया होगा आपको। तो पहले लिख लेते हैं इन ट्रायंगल, बहुत आसान सवाल है, R P Q and triangle R T S, बहुत ज़्यादा ईजी है। क्या दिखता है आपको इस ट्रायंगल में और इस ट्रायंगल में ये वाला जो एंगल है, angle R is equal to angle R which is a common, जो कि कॉमन है भाई, हो गया कॉमन, ठीक है। अब यहाँ पे एक और बात बोली हुई है क्या, कि जो इस वाले ट्रायंगल में आर पी क्यू वाले में आर पी क्यू बोला तो पहले आर पी क्यू का ही लिखना है। आर पी क्यू में एंगल पी जो है वो किसके इक्वल है, आर टी एस के, ये गिवन है। तो मैंने आपको बताया था कि दो ट्रायंगल में अगर दो एंगल भी इक्वल हो जाए तो काम खत्म, तो देयरफॉर ट्रायंगल तीसरा अब ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा। R P Q is similar to triangle R T S by angle angle criteria. Okay, तो आज का लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स ये रहा हमारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला कि triangle A B E is congruent to triangle A C D. देखो भैया कॉन्ग्रेंट का मतलब है कि all the sides and all the angles are equal, मतलब एक दूसरे पे फिट हो जाएंगे। अगर दो ट्रायंगल है तो एक दूसरे पे फिट हो जाएंगे। सिमिलर का मतलब है दिखते एक जैसे हैं, फिट नहीं होंगे। तो ए बी ई पे पहले तो मार्क किया जाए, A B E, A B E, ये हो गया ए बी ई। थोड़ी कन्फ्यूजन होगी तो चलो ये लो भाई, ए बी दिख गया, ए सी डी, ए सी डी ये वाला, ए सी डी ये वाला, ये वाला ए सी डी। तो इसको ऐसे कर देते हैं थोड़ा सा अलग सा, ये वाला, ओके। तो ये ये है ट्रायंगल। ये अगर तो ये कॉन्ग्रेंट है भाई, इसका मतलब इस वाले ट्रायंगल की ये वाली साइड ए बी इस वाले ट्रायंगल की ए सी की इक्वल होगा कि नहीं होगा? हो गया, हो गया। और इस वाले ट्रायंगल की ये वाली साइड, ये वाली छोटी ए ई, और इस वाले ट्रायंगल की ए डी के इक्वल होगा, होगा कि नहीं होगा? इसका मतलब कहना है सी डेट, क्या कह सकता हूँ मैं कि A D upon A B A D upon A B is equal to A E upon A C. Side के सेम हो गई दो ट्रायंगल में, ठीक है। तो लिख लेते हैं पहले इन ट्रायंगल क्या प्रूव करना है, A D E and triangle and triangle A B C, angle A is equal to angle A which is common. Angle A तो कॉमन है, चेक कर लो, इसमें भी, इस सॉरी ए डी ई में, इसमें भी और इसमें भी, छोटे में भी और बड़े में भी, इसमें और इसमें, और एक और साइड इस वाले ट्रायंगल की और इस वाले ट्रायंगल की साइड की ratio A D upon A B is equal to A E upon A C, दो साइड की रेशियो और एक एंगल, समझे कि नहीं समझे? तो क्या हो गया इससे, therefore triangle A D E is similar to triangle A B C by side angle side criteria, ठीक है। तो आई होप अब I hope कि आपको समझ आ गई होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हैं और समझ आ रही हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.